नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। आइए आज हम सभी पीपल के पेड़ के फ़ायदों के बारे में जानते हैं। हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ का बहुत महत्व होता है। इसे न केवल धर्म संसार से जोड़ा गया है, बल्कि वनस्पति विज्ञान और आयुर्वेद के अनुसार भी पीपल का पेड़ कई तरह से फायदेमंद माना गया है। हम बता रहे हैं पीपल के पेड़ से होने वाले ऐसे ही कुछ एक स्वास्थ्य लाभों के बारे में। सबसे पहला, सांस की अगर आपको तकलीफ है तो सांस संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या में पीपल का पेड़ आपके लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। इसके लिए पीपल के पेड़ की छाल का अंदरूनी हिस्सा निकालकर सुखा लीजिए। सूखे हुए इस भाग का चूर्ण बनाकर खाने से सांस संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। इसके अलावा इसके पत्तों को दूध में उबालकर पीने से भी दमा में लाभ मिलता है। नंबर टू, गैस या कब्ज। पीपल के पत्तों का प्रयोग कब्ज या गैस की समस्या में दवा के तौर पर किया जाता है। इसे पित्तनाशक भी माना जाता है, इसीलिए पेट की समस्याओं में इसका प्रयोग लाभप्रद होता है। इसके ताज़े पत्तों के रस निकालकर सुबह शाम एक चम्मच पीने से पित्त के साथ ही समस्याएं भी समाप्त होती हैं। नंबर थर्ड, दांतों के लिए पीपल की दातुन करने से दांत मजबूत होते हैं और दांतों में दर्द की समस्या समाप्त हो जाती है। इसके अलावा 10 ग्राम पीपल की छाल, कत्था और 2 ग्राम काली मिर्च को बारीक पीसकर बनाए हुए मंजन का अगर आप दांतों के लिए प्रयोग करते हैं तो दांतों से जुड़ी हुई हर एक समस्या दूर हो जाती है। नंबर फोर, विष का प्रभाव। किसी जहरीले जीव जंतु द्वारा काट लेने पर अगर समय पर कोई चिकित्सा मौजूद नहीं हो तब पीपल के पत्ते का रस थोड़ी थोड़ी देर में पिलाने पर विष का असर कम होने लगता है। नंबर फाइव, त्वचा रोगों में त्वचा पर होने वाली समस्याओं जैसे कि दाद, खाज, खुजली में पीपल के कोमल पत्तों को खाना या इसका काढ़ा बनाकर पीना लाभदायक होता है। इसके अलावा फोड़े फुंसी जैसी समस्या होने पर भी पीपल की छाल को घिसकर लगाने से फायदा होता है। नंबर सिक्स, घाव होने पर। शरीर के किसी हिस्से में घाव हो जाने पर पीपल के पत्तों का गर्म लेप लगाने से घाव सूखने में मदद मिलती है। इसके अलावा प्रतिदिन इस लेप का प्रयोग करने एवं पीपल की छाल का लेप करने से घाव जल्दी भर जाता है और जलन भी नहीं होती है। नंबर सेवन, जुकाम में, सर्दी जुकाम जैसी समस्या में भी पीपल लाभदायक होता है। पीपल के पत्तों को छांव में सुखाकर मिश्री के साथ इसका काढ़ा बनाकर पीने से काफ़ी लाभ होता है। इससे जुकाम जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है। नंबर एट, त्वचा के लिए। त्वचा का रंग निखारने के लिए भी पीपल की छाल का लेप या इसके पत्तों का प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा यह त्वचा की झुर्रियों को कम करने में भी मदद करता है। पीपल की ताज़ी जड़ को भिगोकर त्वचा पर इसका लेप करने से झुर्रियाँ कम होने लगती हैं। नंबर नाइन, तनाव कम करे। पीपल एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। इसके कोमल पत्तों को नियमित रूप से चबाने पर तनाव में कमी होती है और बढ़ती उम्र का असर भी कम दिखाई देता है। नंबर टेन, नक्सीर में। नक्सीर फूटने की समस्या होने पर पीपल के ताज़े पत्तों को तोड़कर उसका रस निकालकर नाक में डालने से बहुत फ़ायदा होता है। इसके अलावा इसके पत्तों को मसलकर सूंघने से भी नक्सीर में आराम होता है। नंबर इलेवन, फटी हुई एड़ियाँ हो तो। एड़ियों के फटने की समस्या में भी पीपल आपकी काफ़ी मदद करेगा। फटी हुई एड़ियों पर पीपल के पत्तों का दूध निकाल कर लगाने से कुछ ही दिनों में फटी हुई एड़ियाँ ठीक हो जाती हैं और तालू नरम पड़ जाते हैं। नंबर ट्वेल्व, पीलिया में। पीलिया हो जाने पर पीपल के तीन से चार नए पत्तों के रस में मिश्री मिलाकर बनाए गए शरबत को पीना बेहद फायदेमंद होता है। इसे तीन से पाँच दिन तक दिन में दो दो बार देने से लाभ होता है, पीलिया रोग दूर हो जाता है। नंबर थर्टीन, हकलाना। पीपल के पके हुए फलों को सुखाकर बनाए गए चूर्ण को शहद के साथ सेवन करने से हकलाने की समस्या दूर होती है और वाणी में सुधार होता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि श्वसन संबंधी रोगों से लेकर के अन्य कई बीमारियों को दूर करने में पीपल का उपयोग होता आ रहा है। आप सबसे बड़ी बात कि वैज्ञानिकों के द्वारा ये भी जानते हैं कि पीपल एक ऐसा पौधा होता है जो दिन रात आपको ऑक्सीजन देता है, जिसके सहारे हमारी श्वसन क्रिया चलती है, हम जिसके सहारे जिंदा हैं यूँ कहें। तो ये थे आज की हमारी जानकारी दोस्तों आप सभी के लिए पीपल के पौधे से जुड़ी हुई। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।